एक प्रेग्नेंट महिला फ्लाइट में सफ़र कर रही थी, लेकिन इसी दौरान सफ़र के बीच में ही महिला को प्रसव का दर्द होना शुरू होता है और उसके बाद प्लेन में ही लगभग छत्तीस हजार फीट की ऊंचाई पर महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया। जैसे तैसे करके बड़ी मुश्किल से बच्चे का तो जन्म हो गया, लेकिन इन सब में एक बड़ी कंफ्यूजन हो गई कि आखिर बच्चे की नागरिकता क्या होगी, क्योंकि महिला दो देशों के बीच सफ़र कर रही थी और बच्चे का जन्म स्थान प्लेन है जो कि हवा में छत्तीस हजार फीट की ऊंचाई पर है। इस पूरे मामले में ये सवाल चर्चा का विषय बना हुआ है कि आखिर बच्चे की नागरिकता क्या होगी। इस वीडियो में सब कुछ विस्तार से जानेंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दो देशों के बीच सफर कर रही महिला ने फ्लाइट के अंदर लगभग छत्तीस हजार फीट की ऊंचाई पर एक बच्चे को जन्म दिया है। महिला डॉक्टरों के सुझाव के बाद ही फ्लाइट पर चढ़ी थी। फ्लाइट जैसे ही टेक ऑफ करती है, उसके 30 मिनट के बाद ही महिला के पेट में दर्द होने लगता है, जिसके बाद क्रू मेंबर महिला के पास आते हैं और किसी तरह बड़े मुश्किल से क्रू मेंबर और फ्लाइट में मौजूद महिला पैसेंजर की मदद से प्रेग्नेंट महिला ने प्लेन में ही बच्चे को जन्म दिया। जिस वक्त महिला ने बच्चे को जन्म दिया था उस वक्त प्लेन हवा में उड़ रही थी। इस वजह से ये मामला बड़ा ही चर्चा का विषय बना हुआ है कि महिला ने ना ही किसी अस्पताल में बच्चे को जन्म दिया है और ना ही धरती के किसी जगह पर, बल्कि बच्चे का जन्म एक फ्लाइट में हुआ है और वो फ्लाइट उस वक्त आसमान की ऊंचाइयों में उड़ रहा था। महिला का नाम कैंड्रिया रोडेन है, जिनकी उम्र 21 साल के आसपास है। महिला के साथ मौजूद लोगों ने बताया कि महिला डॉक्टरों से अनुमति लेने के बाद ही फ्लाइट से ट्रैवल कर रही थी और डॉक्टरों ने भी अनुमति इस वजह से दे दी थी क्योंकि डिलीवरी में अभी लगभग एक महीने का समय बचा हुआ था। इस वजह से महिला अपनी बहन के साथ अमेरिका से डोमिनिकन रिपब्लिक जा रही थी। महिला और डॉक्टर दोनों में से किसी को भी नहीं पता था कि अचानक से बच्चे का जन्म हो जाएगा, क्योंकि डॉक्टरों ने अच्छे तरीके से जांच करने के बाद ही महिला को ये इजाज़त दी थी कि वो फ्लाइट से ट्रैवल कर सकती है। लेकिन जैसे ही फ्लाइट टेक ऑफ करती है उसके 30 मिनट के बाद ही महिला को प्रसव दर्द होने लगता है और महिला किसी तरह काफ़ी परेशानियों का सामना करके एक बच्चे को जन्म देती है। फ्लाइट में मौजूद सभी महिला और क्रू मेंबर ने बहुत मदद की, जिसके बाद बच्चे का जन्म हुआ है। लेकिन बच्चे के जन्म के बाद भी तकलीफ कम नहीं होती, क्योंकि अब बच्चे की नागरिकता पर सवाल उठ रहा है। महिला की बहन ने बताया कि फ्लाइट जैसे ही टेक ऑफ करती है और लगभग आधा घंटे का समय बीत जाता है तो फ्लाइट छत्तीस हजार फीट की ऊंचाई पर आ जाती है, जिसके बाद महिला को लेबर पेन होना शुरू होता है और हम लोगों ने इसकी सूचना एयरक्राफ्ट के क्रू मेंबर को दी और दर्द इतना ज़्यादा होने लगता है कि पैसेंजर और एयरक्राफ्ट के क्रू मेंबर ही मिलकर महिला की डिलीवरी करवाते हैं और उसके बाद हम लोगों ने कैंड्रिया को अस्पताल में भर्ती करवाया। सभी लोग अस्पताल पहुंचकर बच्ची और महिला को भर्ती करवाते हैं और इस घटना के बाद एक सवाल जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन का विषय बना हुआ है कि आखिर बच्चे की नागरिकता क्या होगी। जिसके बाद डोमिनिकन रिपब्लिक पहुंचकर महिला एम्बेसी गई और बच्चे की नागरिकता के बारे में सवाल उठाई, क्योंकि उन्हें लगा था कि बच्चे की नागरिकता को लेकर कई सारी दिक्कतें आ सकती है, क्योंकि बच्चे का जन्म धरती के किसी जगह पर नहीं हुआ है, बल्कि बच्चे का जन्म फ्लाइट पर हुआ था। जब फ्लाइट आसमान में उड़ रही थी, लेकिन फिर एम्बेसी ने ये साफ कर दिया कि बच्चे की नागरिकता अमेरिका की ही है, क्योंकि बच्चे की माँ अमेरिका की रहने वाली है। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।